हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी। चलिए इस वीडियो में हम समझेंगे class 7th and 8th की Worksheet No G 21, जो कि 30 जुलाई 2021 की worksheet है। यहाँ आप अपना नाम लिखेंगे और यहाँ आप अपने टीचर का नाम लिखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सावन के महीने के आगमन से भारतवर्ष में त्योहारों का तांता लग जाता है, चाहे वह हमारे लोक पर्व हों या राष्ट्रीय पर्व। साहिल तीज के अवसर पर बहुत उत्साहित होता है क्योंकि दोस्तों के साथ पतंग उड़ाना उसे बहुत पसंद है। वह अपने दादाजी के साथ रंग बिरंगी पतंगे लाता है तथा पतंगों को लेकर उधेड़ बुन में लगा रहता है। आओ हम दिए गए चित्र में रंग भरें और पतंग उड़ाने के संदर्भ में अपनी जानकारी को भी साझा करें। तो देखो, भारत एक ऐसा देश है जहाँ पे बहुत सारे त्यौहार मनाए जाते हैं। उनमें से एक त्यौहार के बारे में यहाँ बता रखा है जो कि है तीज। और तीज के मौके पे जो साहिल है वो पतंग उड़ाता है। वो ढेर सारी पतंग लेकर आता है, उस पर मांझे लगाता है और उन्हें उड़ाने का काम करता है। ठीक है, अब देखो यहाँ पे पहला प्रश्न आपको दे रखा है कि अपनी मनपसंद की पतंग का एक चित्र बनाओ। तो आप यहाँ पे एक चित्र बनाएंगे किसी भी एक ऐसी पतंग का जो आपको बहुत ज़्यादा पसंद है। ठीक है, अब यहाँ पे देखो प्रश्न दे रखा है कि दिल्ली में पतंग किस अवसर पर उड़ाई जाती है। आप सब दिल्ली में रहते हैं तो आप जानते ही होंगे कि दिल्ली में पतंग अक्सर उड़ाई जाती है 15 अगस्त को। और 15 अगस्त के दिन क्या होता है? उस दिन होता है हमारा स्वतंत्रता दिवस। ठीक है, अब दूसरा प्रश्न है, भारत के निम्नलिखित राज्यों में किस अवसर पर पतंग उड़ाई जाती है, उनका नाम लिखिए। तो देखिए पहला है राजस्थान। और राजस्थान में जो पतंग उड़ाई जाती है, जिस अवसर पर उड़ाई जाती है वो है मकर संक्रांति। ठीक है, मकर संक्रांति। राजस्थान और गुजरात दोनों में ही मकर संक्रांति के दिन पतंग उड़ाई जाती है। अगर हम केरल की बात करें तो केरल में उड़ाई जाती है पोंगल के दिन। पोंगल एक त्यौहार है जो केरल में मनाया जाता है और उस दिन ही वहाँ पे पतंग उड़ाई जाती है। अगर हम हरियाणा की बात करें तो हरियाणा में मकर संक्रांति के दिन भी पतंग उड़ाते हैं और 15 अगस्त को भी पतंग उड़ाते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से हमारा ये क्वेश्चन भी कंप्लीट हो गया। अब हम देखेंगे तीसरा प्रश्न। तीसरे प्रश्न में क्या कह रखा है कि पतंग एक में कितने वर्ग हैं। अब पतंग एक देखो ये वाली है, इसमें हमें देखना है कितने वर्ग हैं। तो इसको पहचानने के लिए हमें क्या करना होगा कि गिनना पड़ेगा कि यहाँ पे कितने वर्ग हैं। तो अगर आप इसे गिनते हैं तो देखो एक तो सिंपल तरीका है, आप इसको थोड़ी सी बड़ी करें और गिनना शुरू करें। 1 2 3 4 5, एक लाइन में 5 है, इस दूसरी लाइन में भी 5 होंगे, तीसरी लाइन में भी 5, चौथी में भी और पाँचवीं में भी। तो कुल मिला के आप 5 गुणा 5 कहेंगे, 25 कह देंगे।
पर 25 इसका सही आंसर नहीं है, क्योंकि इसके अलावा भी इसमें कुछ और भी वर्ग हैं। कौन-कौन से? देखो, एक वर्ग ये वाला भी बन जाएगा, फिर ये वाला वर्ग भी बनेगा, यहाँ पे आप बीच में भी किसी भी वर्ग को ले लेंगे ऐसा भी बनेगा, और एक ये पूरा बड़ा वाला वर्ग भी बनेगा। तो जब हमें एक वर्ग दे रखा होता है और उसमें कई सारे वर्ग और बने होते हैं, तो उसमें नंबर कितने हैं, पूरे वर्ग कितने हैं, इसको निकालने का एक सिंपल तरीका होता है। हमने काउंट किया यहाँ पे कुल कितने वर्ग थे, पाँच, तो हम पाँच गुना पाँच करेंगे, फिर जमा में चार गुना चार करेंगे, फिर जमा में तीन गुना तीन करेंगे, फिर जमा में दो गुना दो करेंगे, ठीक है, और फिर लास्ट में जमा में एक गुना एक। तो पाँच गुना पाँच पच्चीस, चार गुना चार सोलह, तीन गुना तीन नौ, दो गुना दो चार, जमा में एक गुना में एक एक। अब पच्चीस और सोलह को जोड़ेंगे कितना आ जाएगा, पच्चीस जमा सोलह, ये आ जाएगा फोर्टी वन, प्लस में हम नौ जमा चार जमा एक कर देंगे तो ये आ जाएगा चौदह, और इन सबको जब जोड़ेंगे तो आंसर आ जाएगा फिफ्टी फाइव। यानी कि टोटल जो वर्ग है यहाँ पे इस क्वेश्चन में वो कितना है, वो है फिफ्टी फाइव। तो हम इस क्वेश्चन का आंसर, क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर लिख देंगे हम फिफ्टी फाइव। अब फोर्थ क्वेश्चन है कि नंबर दो जो पतंग है उसमें कितने त्रिभुज हैं। तो अब इसमें हमें देखना है कि कितने त्रिभुज हैं। तो अगेन इसको थोड़ा सा जूम करते हैं और गिनते हैं, एक दो तीन चार, चार हो गए। अब इसके अलावा पहले हमने चार लिख लिया, फिर प्लस में एक ये वाला बन जाएगा, दूसरा इसके नीचे वाला बन जाएगा, ठीक है। और इसके अलावा और कौन-कौन से बनेंगे, तो देखो एक ये वाला बनेगा और एक ये वाला बनेगा, दो ये बन गए और दो अभी हमने देखे थे ये वाले, तो चार और बन गए। इसके अलावा क्या यहाँ पे कोई और बन रहा है त्रिभुज, तो इसके अलावा और कोई त्रिभुज नहीं बन रहा है, तो फोर प्लस फोर यानी कि एट त्रिभुज बनेंगे इसमें। तो इसका आंसर हम यहाँ पे लिखेंगे, क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर कितना आ जाएगा, आठ। अब हम देखते हैं पांचवा प्रश्न। इसमें कह रखा है कि पतंग उड़ाने से संबंधित आप भी अपने अनुभवों के बारे में लिखिए। तो कभी आपने जब पतंग उड़ाई होगी आपको कैसा महसूस हुआ, आपने क्या-क्या किया, पतंग खरीद के लाए, उसमें मांझा लगाया, उड़ाते वक्त कैसा महसूस हुआ, किस किस की पतंग को आपने काटा, वो सब चीज़ें आप यहाँ पे लिख सकते हैं, ठीक है। अब है लास्ट प्रश्न जो कि है, हमें पतंग उड़ाते हुए क्या-क्या सावधानियाँ रखनी चाहिए। तो हम कौन-कौन सी सावधानी रख सकते हैं कि पहली चीज़, हम छत पे कभी भी अकेले पतंग नहीं उड़ाएंगे। दूसरी चीज़, कभी भी हम अगर छत पे बाउंड्री नहीं बनी हुई है तो हम बिल्कुल किनारे पे जाकर वहाँ पतंग नहीं उड़ाएंगे, हम बिल्कुल सुरक्षित जगह पे खड़े होके फिर पतंग उड़ाएंगे, ठीक है। इसके अलावा हम पतंग के लिए एक दूसरे से झगड़ा लड़ाई नहीं करेंगे, जिससे कि जो हमारा ये त्यौहार का मौका है वो ख़राब ना हो और हम हम भी, हमारा मूड भी ठीक रहे, ठीक है। तो इस तरह की सावधानियां हम बरत सकते हैं। फिर दूसरी चीज़ यहाँ पे ये भी है कि जो मांझा हम लगाते हैं उससे भी हमारे हाथों को कटने का डर रहता है, तो उस मांझे को भी हमें सावधानी पूर्वक से पकड़ना होता है और उस मांझे का इस्तेमाल हम करेंगे जिससे हमारे हाथ कम से कम कटें, जिससे हाथ को कटने का खतरा ना हो, ठीक है। तो ये सब सावधानियां हम बरत सकते हैं पतंग उड़ाते समय। यहाँ पे देखो एक कविता दे रखी है, साहिल की कविता। पतंग उड़ा, पतंग हमारी उड़ती जाती, आसमान में दौड़ लगाती, कभी ढील दो कभी खींच लो, कट जाने पर हाथ ना आती। तो इस तरीके से अगर आप भी कोई कविता लिखना चाहें तो आप लिख सकते हैं, ठीक है। I hope आपको ये worksheet अच्छे से समझ में आ गई होगी। Thank you.